तो आज आपका फेवरेट सब्जेक ड्राइंग है चले ड्राइंग करते हैं आपको पेज नंबर 20 निकालना है ट्री कलरी कलर द रिमेनिंग पिच्चर नीटली ये देखो बच्चो ये ट्री है आपको पता है ना ट्री अलग-अलग प्रकार के होते हैं आम जामू नीम नारि दिल का पेड है इसको क्या कहते हैं यहां पर निकालना Wash लेट इसको बाकी उसको आपको अ乾लर proper coloring करना है इसको यहाँ पर भी आपको brown color करना है बच्चो next picture page number 21 निकालना है night sky starts pasting take some silver stars and paste them on the night sky आपको sky पता है ना बच्चो आकाश में क्या होता है रातको stars होते है इचांड होते है आपने देखे इना stars यह देखो बच्चो यह star है आपको silver paper लेना है उसको star shape में cut करना है और paste करना है Neat and clean करना है Page number 22 निकालना है आपको Tortoise thermacol ball pasting Color the tortoise first, then paste the thermacol balls on its shell as shown in the complete picture यह देखो बच्चो यह tortoise है आपको पता है ना tortoise, tortoise कहाँ पर रहता है पाणी में रहता है First क्या करना है आपको बच्चो यहाँ पर coloring करना है यहाँ पर green color से coloring करना है इतना ही part आपको coloring करना है यह देखो बच्चो यहाँ पर आपको thermacol balls past करना है यह देखो बच्चों यहाँ पे दिख रहा है न morning, तोटा is complete हुआ हुआ, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, एसे ही, यह देखकर आपको यह picture पूरा complete करना है, यह शेल है बच्चों, यहाँ पे आपको थर्माकॉल बॉल पैस्ट करना है, पेज नमबर 23 निकालना है आपको Pond Shell Pasting Paste Shells, Ground Nut and Pistachos As sure to make flowers near the pond यह देखो बच्चों यह Ground Nut है यह देखो बच्चों यह Pistachos है और यह Ground Nut है इसका आपको यूज करना है दोनों में से एक ही यूज करना है आपको फर्स्ट आपको क्या करना है ग्लू लेना है और यहाँ पे थोड़ा सा लगाना है फिर Pistachos यहाँ पे ऐसे रखना है और उसको Paste करना है यह देखो बच्चों मैंने आपको लगा कर दिखाया है आपको भी ऐसे ही लगाना है नीट and clean लगाना है आपको पेज नमबर 24 निकालना है टर्टल कॉटन इंप्रेशन कलर दर टर्टल and clouds by using cotton ball इंप्रेशन यह देखो बच्चों यह clouds है और यह turtle है तो बच्चों आपको यह picture complete करने के लिए कॉटन और कलर लगने वाला है यह देखो यह cotton में इसको कळना है इस को गलर में डीप करना है बाद में इस gold को ऐसे प्रेश करके आपको यह पें लौट को फूरा coloring करना इसके लिए आपको वाटर कलण यूज़ करना है और वैसे ही आपको कॉटन को को डीब करना है और यहाँ पेस्ट करना है टार्टर को भी ऐसे करके आपको पूरा कलरिंग करना है अपको प्रॉपर करल प्रॉपर कलरिंग करना है आपको थैंक यू